दोस्तों कैसे आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। आज की वीडियो डिजिटल मीटर पे होने वाली, यानी कि बाइक में, स्कूटी में, गाड़ियों में जो डिजिटल मीटर मीटर इस्तेमाल होता है उस पर होने वाली है। डिजिटल मीटर की वायरिंग को, रिपेयरिंग को लेकर बहुत सारी वीडियोज़ आपने Youtube पे देखी होंगी, लेकिन उन वीडियो से काफ़ी लोग सेटिस्फाई नहीं हो पाते हैं। वो इसलिए क्योंकि सबसे पहली बात है वीडियोज़ की क्वालिटी, दूसरी बात है जो चीज़ उसमें सिखाई जाती है, बताई जाती है, वो है ना एक मेथड नहीं है सिखाने का, या फिर डायरेक्टली फॉल्ट पे ले चलते हैं कि ये चीज़ ख़राब है, वो बदल दो, ये बदल दो, वो बदल दो। वायरिंग में भी एक है ना बेसिक बेसिक चीज़ें बता देते हैं और काफ़ी लोगों को समझ में नहीं आती है। हमारी वीडियोज़ का हमेशा एक एम रहता है कि जो चीज़ हम आपको सिखा रहे हैं या फिर बता रहे हैं वो आपको बहुत ही ईजी भाषा में समझ में आ जानी चाहिए। इसलिए जो भी चीज़ें बताता हूँ भाई, वीडियो का ड्यूरेशन थोड़ा सा लंबा होता है, लेकिन जो चीज़ आप लोगों तक मैं पहुंचा रहा हूं अगर वो ही समझ में नहीं आएगा तो फिर वीडियो बनाने का मकसद ही क्या होगा। तो मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी, तो इसीलिए मैं हमेशा अपने कंटेंट या फिर अपनी वीडियोस में थोड़ा सा ना इम्प्रूवमेंट करता रहता हूँ। आज की वीडियो आ, इस मीटर की वायरिंग पे होने वाली है। ये फेजर या फिर एफजेड पे लगता है और इससे भी पहले मैं बहुत सारी वीडियोस बना चुका हूँ जिसमें अपाचे है, पल्सर है, ग्राजिया है, स्कूटी, बहुत सारी अलग अलग कंपनी की है। मैं यहाँ पर मेन मेन नाम ले लिए <clears throat> सभी के रिपेयरिंग के और वायरिंग के वीडियोज़ बना चुका हूँ, उनको भी आप देख सकते हैं। जल्द ही प्लेलिस्ट बनाने वाला हूँ, उससे आपको थोड़ा सा सरलता होगी सीखने के लिए। जो इंट्रो देना था मैंने दे दिया, अब मैं ले चलता हूँ उसकी वायरिंग पे। अगर इसकी रिपेयरिंग अगर देखना चाहते हैं तो वीडियो का लिंक आपको कमेंट बॉक्स में या फिर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब यहाँ पर बात करते हैं इसकी वायरिंग को लेके। काफ़ी लोग जो रिपेयर करते हैं उनको सबसे पहले वायरिंग चाहिए रहती है। भाई ऑन टेबल टेस्टिंग कैसे करें, क्योंकि हर किसी का वायरिंग का डायग्राम हर कि, किसी के पास होता नहीं है, ना ही हमारे पास होता है। हम वायरिंग निकालते हैं कि हाँ असल में इसमें कहाँ से कहाँ तक होगा। पहले हम 10-15 मिनट ना समझते हैं उसकी वायरिंग को, इसके कनेक्टर के हर एक पॉइंट्स को देखते देखते हैं कि कौन सा पॉजिटिव पे जा रहा है, कौन सा नेगेटिव पे है, कौन सा हेडलाइट का है। पूरी टेस्टिंग करने के बाद फिर आपको बताते हैं, ताकि जो चीज़ हम बता रहे हैं वो आप लोगों को तक ईजिली समझ में आ जानी चाहिए। हमारी वीडियो की क्वालिटी वैसे एचडी में ही रहती है, अगर आप चाहें तो सेलेक्ट करके एचडी में थोड़ा सा क्वालिटी बढ़ा सकते हैं ईजी तरीके से देखने के लिए। तो चलिए फिर अब मैं इसकी टोटल वायरिंग आपको बता देता हूँ। एक एक लाइट की बताऊंगा, मीटर की लाइट से लेकर प्लस माइनस सब कुछ बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने मीटर के फ्रंट के कवर को उतार लिया है और इसका जो मेन कनेक्टर है वो इसके जस्ट नीचे है, ठीक है। अब यहाँ पर ये देखिए, ये जो है पिन यहाँ पर दी गई है और पिनों की संख्या भी या फिर पिनों के नंबर्स भी यहाँ पर दिए गए हैं। अगर आप ध्यान से देखें तो pin number one two three four five six seven eight, ठीक है, यहाँ पर one eight sixteen and nine लिखा हुआ है, यानी कि इसका सीरियल यहाँ से स्टार्ट होगा एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, ठीक है, सॉरी आठ, यहाँ से ए, एक से लेके आठ तक। उसके बाद नौ जब गिनेंगे वो यहाँ से गिनेंगे नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह। तो यहाँ पर पिनों की संख्या आप लोगों की सहूलियत के लिए यहाँ पर दी गई है ताकि आप लोग ईजिली समझ पाएँ। ऐसे ही अलग अलग बोर्ड्स पे अलग अलग पिनों की संख्या दी दी जाती है। तो यहाँ पर हमें जो वायरिंग करनी है वो कुछ इस तरीके से करनी है। मैंने आपको है ना इजीली समझाना भी है और उसका डायग्राम भी आपको बता देता हूँ। मैं अपने तरीके से डायग्राम बनाता हूँ और हर किसी मीटर का मेरे पास डायग्राम है। अगर सीखना चाहते हैं तो आप कमेंट करना, मैं उसका वीडियो बना दूंगा। वैसे मैंने अपने तरीके से यहाँ पर लिखा हुआ है, अभी आपको समझ में नहीं आएगा। मैं सिर्फ आपको यहाँ पर पिनों के हिसाब से बताऊंगा कि कौन सी पिन में आपने क्या, क्या अटैच करना है, तब जाके क्या काम करेगा, ठीक है। तो पहले सबसे पहले इसको ऑन करना है। तो ऑन करने के लिए यहाँ पर पिन नंबर, यहाँ पर देखिए जो यहाँ पर मैंने पिनों की संख्या इसमें लिखी हुई है वो मैंने इस कनेक्टर के हिसाब से लिखी हुई है इस तरीके से। इस कनेक्टर को आ, इस इसमें देखिए, इस कनेक्टर का जो डिज़ाइन है यहाँ पर एक कट नीचे लगा हुआ है, इस तरीके से बना हुआ है। तो इस तरीके से मैंने कनेक्टर कनेक्टर का डिज़ाइन बनाया हुआ है। अगर हम इसको जस्ट पलट देते हैं तो यहाँ पर कुछ ऐसा डिज़ाइन हमें मिलता है। एक नंबर पिन, एक नंबर पिन, एट, एट नंबर की पिन, एट नंबर की पिन। देखिए ये इसका बैक व्यू है, ये फ्रंट का व्यू है, ये फ्रंट का व्यू है, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने बनाया हुआ है। तो यहाँ पर मैंने पिनों के ऊपर नंबर्स लिखे हुए हैं कि कौन सा बैटरी पॉजिटिव है, कौन सा नेगेटिव का है। तो यहाँ पर ये देखिए पिन नंबर जो सात है वो बैटरी का पॉजिटिव है, पिन नंबर छः है बैटरी का नेगेटिव है। तो यहाँ पर आप देखिए पिन नंबर छः और सात को पकड़ेंगे, सात हमारा पॉजिटिव रहेगा और छः हमारा बैटरी का नेगेटिव रहेगा। तो यहाँ से जो भी आपको छः और सात नंबर की पिन है वहाँ से आप पॉजिटिव नेगेटिव देंगे। तो पहले हम इसमें बैटरी नेगेटिव का देखेंगे तो छः नंबर की पिन है, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। तो छः नंबर की पिन, यानी कि यहाँ पर छः नंबर की पिन जो भी आती है उसमें आपने बैटरी का नेगेटिव दे देना है। अगर आपको बैटरी का नेगेटिव दूसरे तरीके से फाइंड करना है तो इसको आप कंटिन्यूटी के मोड में रखिए और छः नंबर की पिन को आप यहाँ पर पहले one two three four five six number की पिन है उस पर इस तरीके से लगाइए और बॉडी के ग्राउंड के हिस्से में लगाएंगे तो आपको यहाँ पर कंटिन्यूटी सुनाई देगी इस तरीके से, क्योंकि ये हमारा नेगेटिव का पॉइंट है, नेगेटिव को ही ग्राउंड कहा जाता है सिंपल भाषा में।
तो यहाँ पर जो छः नंबर की पिन है वो बैटरी की नेगेटिव पिन है, ठीक है। यहाँ से इस तरीके से छः नंबर की पिन इस तरीके से लिखी हुई है और यहाँ पर आपको बता भी दिया छः नंबर की पिन कौन सी है। समझ गए आप? अगर नहीं समझ पा रहे तो आ, ये सबसे यहाँ पर देखिए, यहाँ से दूसरे नंबर की पिन उल्टा करके दूसरे नंबर की पिन, अगर इस तरीके से हम कनेक्टर को उल्टा करें तो यहाँ से दूसरे नंबर की पिन बैटरी पॉजिटिव और तीसरे नंबर की पिन बैटरी नेगेटिव। कनेक्टर की पोजीशन भी यहाँ पर मैंने इंडिकेट करी गई है ऐसे चित्र बनाओ के, ठीक है। मैं इतने बेसिक तरीके से समझा दिया, आप लोग आप अब आप लोग समझ रहे होंगे। तो पिन नंबर की छः और सात में मैं यहाँ पर वायर को कनेक्ट करता हूँ। चलिए, तो छः नंबर की pin one two three four five six, छः नंबर की पिन में हम इसको कनेक्ट करेंगे और सातवें नंबर की पिन पे हम पॉजिटिव को कनेक्ट करेंगे, कुछ इस तरीके से। ये देखिए, तो यहाँ पर एक कनेक्ट हो चुका है। अगर आपको पता नहीं है किसी भी मीटर में प्लस माइनस कौन सा है, तो मीटर में है ना, मीटर में आपने यहाँ पर इस रजिस्टर को, इस डायोड को और यहाँ पर ये जेनर डायोड को देखना है। तो ये सभी है ना पॉजिटिव पे लगे हुए रहते हैं, इन्हीं से पॉजिटिव सप्लाई आती है और मेन इस रेगुलेटर पे चली जाती है, इस रेगुलेटर के फर्स्ट नंबर की पिन पे चली जाती है। तो यहाँ से जो पॉजिटिव आ रहा है वो रेगुलेटर की फर्स्ट नंबर की पिन पे चला जा रहा है। तो इस फर्स्ट नंबर की पिन पे आप पकड़ लीजिए, या फिर एक कैपेसिटर यहाँ पर अभी तो मैंने निकाल के रखा हुआ है, यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा हुआ रहता है, उस कैपेसिटर के प्लस और माइनस में भी आप यहाँ पर बैटरी के प्लस माइनस जोड़ सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो यहाँ पर अब मैं इसे पावर दे देता हूँ। देखिए इसे मैं पावर देता हूँ, एक सेकेंड। ये मैंने लगा लिया है बैटरी का पॉजिटिव और ये बैटरी का नेगेटिव, और यहाँ पर वेट करेंगे मीटर के ऑन होने का। तो मीटर यहाँ पर ऑन हो चुका है। अब हमने इसकी neutral light, engine check light और फ्यूल को और साइड इंडिकेटर को और हेडलाइट को चेक करना है और उसकी मीटर की लाइट को चेक करना है। तो हमें क्या-क्या करना पड़ेगा। अब यहाँ पर पिनों की संख्या मैंने दी है और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि कुछ फंक्शन को ऑपरेट करने के लिए हमें इसकी नेगेटिव पॉइंट को कुछ पिनों के साथ टच करना पड़ेगा और कुछ फंक्शन को ऑपरेट करने के लिए पॉजिटिव की पिन को ऑपरेट करना पड़ेगा। जैसे मीटर की लाइट जलानी हो तो पॉजिटिव हमें 16 नंबर की पिन पे पॉजिटिव दे देनी पड़ती है, तो इसकी मीटर की लाइट जल पड़ती है, मतलब बैक लाइट जल पड़ती है, ठीक है। तो ऐसे ही आप समझेंगे। चलिए मैं नीचे जो चित्र मैंने बना के रखा हुआ है, यानी कि डायग्राम बना रखा है, उसमें आपको पहले समझा देता हूँ। इसकी पिन नंबर जो वन की है वो किलोमीटर की है, ठीक है। किलोमीटर अगर आपने चेक करना हो तो यहाँ पर किलोमीटर में आपने जो नेगेटिव पिन है वो किलोमीटर यानी कि एक नंबर की पिन के साथ अटैच करनी है। एक नंबर की पिन के साथ आपने, है ना, नेगेटिव को अटैच करना है, यानी कि जहाँ पे भी आपको एक लिखा हुआ मिलता है वहाँ पर आप नेगेटिव को इस, इस नेगेटिव को अटैच करेंगे। देखिए इस तरीके से टच करेंगे, छोड़ेंगे, टच करेंगे, छोड़ेंगे, तो आप इसके जो किलोमीटर है वो बढ़ते हुए आपको मिलेगा। लीजिए थोड़ा सा मैं ब्राइटनेस बढ़ा लेता हूँ, कुछ इस तरीके से आपको बढ़ता हुआ मिलेगा। एक नंबर की पिन को टच करके छोड़ते रहना है, इस तरीके से टच करना है, छोड़ना है, तो इसका किलोमीटर देखिए बढ़ रहा है, यानी कि इसका किलोमीटर बिल्कुल सही है। ठीक है, नेगेटिव को अपने किलोमीटर यानी कि एक नंबर की पिन के साथ अटैच करना है। ध्यान दीजिए, मैं बार बार नहीं दोहराऊंगा। अब इसकी चेक इंजन की लाइट हमने आ, ये इंजन चेक वाली लाइट हमने टेस्ट करनी है। तो दो नंबर की पिन में हमने यहाँ पर नेगेटिव दे देना है। दो नंबर की पिन इसके जस्ट बगल में है, ये देखिए चेक इंजन की लाइट चल पड़ी। इसके जस्ट बगल में दो नंबर की पिन सीरियल वाइज चलेंगे, मैं इसके सीरियल के हिसाब से बता रहा हूँ, दो नंबर तीन नंबर की पिन, ठीक है, तो इसके हिसाब से आप चलेंगे। तो दो नंबर की पिन में चेक इंजन की लाइट टेस्ट करने के लिए आपने नेगेटिव को दो नंबर की पिन के साथ अटैच करना है, बैटरी के नेगेटिव को। चेक इंजन की लाइट बिल्कुल सही है, अगर नहीं जलती है तो इसकी लाइट को हमने निकाल के चेंज करना रहेगा, जो इसके बल्ब को, वो भी सीखना है तो उसका वीडियो भी दे दूंगा। अब बात करते हैं हम यहाँ पर इन सभी पिन खाली हैं, इनमें आरपीएम आरपीएम का है, ऑन टेबल आरपीएम टेस्ट नहीं कर सकते, उसके लिए अलग से टूल बनाना पड़ेगा। और अभी हम यहाँ पर ऑन टेबल न्यूट्रल की लाइट टेस्ट करेंगे, तो न्यूट्रल के लिए भी हम नौ नंबर की पिन, नौ नंबर की पिन पे नेगेटिव दे देंगे, नौ नंबर की पिन पे नेगेटिव दे देंगे, यानी कि नौ नंबर की पिन ये आठ है तो यहाँ पर ऊपर नौ है, यहाँ पर ऊपर नौ है, ये इसमें हम नेगेटिव को जोड़ लेंगे तो न्यूट्रल की लाइट चल पड़ेगी। ठीक है, नेगेटिव को यानी कि बैटरी के नेगेटिव को। वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लीजिए अगर आपको एचडी में देखना है तो। तो ये देखिए न्यूट्रल की लाइट चल पड़ी। नौ नंबर की पिन के साथ नेगेटिव आप इसको वायरिंग कर लीजिएगा। अब हमने टेस्ट करना है यहाँ पर, बाकी के टेन इलेवन पिन छोड़ दीजिए। अब हम चलते हैं ट्वेल्व नंबर की पिन पे, यानी कि बारहवें नंबर की पिन पे। अब हमने साइड इंडिकेटर चेक करना है, यानी कि जो इसका साइड इंडिकेटर होता है लेफ्ट राइट वाला है ना, उसको हमें चेक करना है। तो हमें बारहवें नंबर की पिन पे पॉजिटिव सप्लाई देनी होगी, बारह नंबर की पिन पे पॉजिटिव सप्लाई देनी है। ये रही पॉजिटिव की पिन, और बारहवें नंबर की पिन कहाँ पे है, नौ के बाद दस ग्यारह बारह, तो ये एक सेकेंड, नौ दस ग्यारह बारह नंबर की पिन है। इस साइड इंडिकेटर हमारा चल पड़ा, सही से अटैच करेंगे तो चल पड़ेगा। बार बार हिल जा रहा है मेरे हाथ से, तो देखिए साइड इंडिकेटर वाली लाइट चल पड़ी। अभी तेरहवें नंबर पे फ्यूल का टेस्ट होता है। फ्यूल में हमें नेगेटिव देना पड़ता है, वो हम सबसे लास्ट में करेंगे। अभी हम सीरियल वाइज चलते हैं, क्योंकि फ्यूल टेस्ट करने के लिए मीटर को एक बार ना ऑफ करना पड़ता है, फिर ऑन करना पड़ता है, तब फ्यूल का टेस्ट होता है। अगर हम इसमें नेगेटिव अभी इसको ऑन करके देंगे तो ये तो ब्लिंक करता ही रहेगा पहले की तरह, जैसे यहाँ पर ब्लिंक ऑलरेडी कर रहा है, अभी आपको दिखे ब्लिंक करते हुए दिखेगा। तो ऑन करते इसमें टच करना पड़ता है। अब यहाँ पर हमें फ्यूल का है ना तेरह नंबर का पिन है, आपको बता दिया। चौदह नंबर का पिन साइड इंडिकेटर है, एक तो लेफ्ट का है और एक राइट का है। तो यहाँ पर हमने साइड इंडिकेटर में हमें इसमें भी पॉजिटिव सप्लाई देनी पड़ती है चौदह नंबर की पिन पे। बैटरी का जो बारह वोल्ट है ना, उसी को आप चौदह नंबर की पिन से अटैच करके देख सकते हैं। तो देखिए नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, ठीक है, ये चौदह नंबर की पिन है और ये बारह नंबर की पिन है। तो एक लेफ्ट की रही और एक राइट की, चौदह नंबर की हमारी राइट की है। अब बात करेंगे हम हाई बीम, यानी कि जो इसकी हेडलाइट है वो कैसे चलेगी। तो पंद्रहवें नंबर की पिन पे हमें पॉजिटिव वायर को जोड़ना है। पंद्रहवें नंबर की पिन पे, पंद्रह नंबर की पिन जो है हमारी, ये देखिए सबसे लास्ट में सोलह के जस्ट बगल में, ये देखिए ये जल गई हाई बीम। यहाँ पर देखिए हाई बीम वाली लाइट जल रही है। और वैसे ही हमें अगर यहाँ पर मीटर की लाइट चेक करनी है तो आपने सोलहवें नंबर की पिन पे पॉजिटिव को जोड़ के देखना है, यानी कि बैटरी का एक पॉजिटिव का वायर है उसको सोलहवें नंबर की पिन के आप पिन पे आप जोड़ के देख लीजिए इस तरीके से। तो ये देखिए एक सेकंड, ये वायर ना बार बार हिल जा रहा है, मैं इसको सही से अटैच कर लेता हूँ ताकि ये हिले ना। देखिए चलिए अब इसको हम सोलहवें नंबर के पिन से अटैच करते हैं। ये देखिए, ये देखिए, तो मीटर की बैकलाइट चल पड़ती है। और भी कुछ आपको इसके फॉल्ट्स के बारे में भी इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा ताकि आप लोगों को समझ में आए। तो देख लिया आपने, सोलहवें नंबर के पिन पे हमें बैटरी का पॉजिटिव देना पड़ता है, मीटर की लाइट चल पड़ती है। बाकी जब आप इसको स्टार्ट कर रहे हो उस टाइम पे आपको सारी लाइट जलती हुई यहाँ पर मिलेंगी और मीटर की लाइट भी। इससे ये भी पता चल जाता है कि हाँ मीटर की सारी लाइट्स ओके हैं इस तरीके से ऑन करते समय। और आरपीएम भी आपको इसको इस तरह चलता हुआ मिलेगा, सब कुछ ओके मिलेगा। अगर कोई लाइट ऑन करते समय नहीं जल रही है तो उसका बल्ब आप चेक कर लीजिएगा। बाकी डिटेल से भी पिन नंबर्स आपको मैंने बता दिए हैं। तो यहाँ पर ये तो ऑन टेबल टेस्टिंग का हो गया। हाँ, फ्यूल का बताना था मैंने, तो तेरहवें नंबर की पिन पे मैंने यहाँ पर नेगेटिव लगाना है, तेरहवें नंबर की पिन पे नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, देखिए तेरहवें नंबर की पिन पे। तो अभी यहाँ पर कुछ भी नहीं बताएगा। आप अगर ध्यान देंगे तो जब मैं मीटर को ऑफ करूँगा उसके बाद ऑन करूँगा तो फ्यूल कुछ देर के लिए यहाँ पर बढ़ेगा। आप देखते रहिएगा ध्यान से, ठीक है। मैं इसको ऑफ करता हूँ और अब ऑन करता हूँ। देखिए अब फ्यूल पे अब थोड़ा सा ध्यान देंगे, फ्यूल पे ये देखिए, ठीक है। अब भले ब्लिंक करने लगा लेकिन स्टार्टिंग में ऐसे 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 करके बढ़ रहा है। अभी नहीं बढ़ेगा, अभी नहीं बढ़ेगा, जब तक जब मैं टच करूँगा तभी बढ़ेगा वो। अभी देखिए सिंपली ब्लिंक करने लगा इस तरीके से, देख रहे हैं आप।
उस समय धीरे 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 बढ़ रहा था। तो तेरहवें नंबर, नंबर की पिन इसकी फ्यूल की है, इससे फ्यूल का है ना मीटर हम टेस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर इसके कुछ फॉल्ट्स की हम बात करेंगे। इसको ऑफ कर लेता हूँ। कल जो हमने मीटर रिपेयर ये किया था, अभी तो इसको आ, इसमें कुछ लाइट के मॉडिफिकेशन करने हैं, मैंने इसलिए इसको क्लीन नहीं, नहीं करा। तो लाइट के बाद में मॉडिफिकेशन की वीडियो भी आप तक पहुँच जाएगी। तो कल जो इसमें ख़राबी थी वो क्रिस्टल की थी। ये जो क्रिस्टल है ये ख़राब था। बाकी तो टेस्ट हमने सीरियल वाइज किया था, आईसी को निकाल के भी चेक करा, सब कुछ चेक करा, कनेक्टर भी निकालना पड़ा। भाई फॉल्ट को देखना है, फॉल्ट बता के थोड़ी आता है कि यार इस जगह से आया हूँ। फॉल्ट को देखने के लिए हमें एक एक चीज़ें टेस्ट करनी पड़ती है, एक एक चीज़ें चेक करनी पड़ती हैं। तो मैंने सभी चीज़ें चेक करी, हर एक जगह की वोल्टेज चेक करी, सब कुछ बिल्कुल क्लियर थी। लास्ट में जब भाई थक गया था, मैंने हार गया, मैंने कहा यार अब करूँ तो क्या करूँ। तो लास्ट में फिर मैंने कहा चलो यार एक बार इसको भी चेंज करके देख ले, तो यार यही का मतलब इसी चीज़ का फॉल्ट निकला। तब जाके थोड़ा सा आराम मिला, हाँ भाई ये हुआ रिपेयर। इसके बाद जब हमने दूसरा क्रिस्टल डाला, क्रिस्टल तो होता है जस्ट डिस्प्ले के नीचे, जब डिस्प्ले लगाई तो उसके बाद हम दोबारा तो उतार नहीं सकते थे, तो उसी के ऊपर पैरेलल पे हमने दूसरी क्रिस्टल को लगा लिया। हमने कहा नहीं खोलेंगे नहीं, इसके ऊपर हम दूसरी क्रिस्टल लगा लेंगे, इसके अंदर रहती क्रिस्टल। तो क्रिस्टल को लगाने के बाद फिर मैंने इसमें थोड़ा सा ग्लू डाल दिया ताकि ये सेट रहे, क्योंकि बार बार हिलना नहीं चाहिए, हिलेगा या फिर कहीं पर टच होगा तो दिक्कत कर सकता है, इसलिए हमने यहाँ पर ग्लू डाल के उसको सेट कर लिया, ठीक है, तो ताकि ये हिले ना। तो यहाँ पर एक तो ये जो फॉल्ट आता है हमारा, एक तो इस रेगुलेटर का आता है, सबसे ज़्यादा एफ जेड के मीटर में ना इस जेनर डायोड का आता है, ये शॉर्ट हो जाता है कई बार, प्रोटेक्ट करने के लिए होता है, हाई वोल्टेज से प्रोटेक्शन के लिए होता है, ये शॉर्ट निकलता है कई बार। तो सबसे पहले आपने इसको चेक करना है, और या फिर यहाँ पर उस पिन से यहाँ तक की लाइन चेक कर लें। तो कुछ कुछ कंपोनेंट्स हैं जो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले इसको चेक कीजिए, इसमें शॉर्टिंग तो नहीं है, शॉर्टिंग है तो इसको निकाल के अलग करके मीटर आप एक बार चालू करके देख लीजिएगा। सीरीज में यानी कि उस डीसी पावर सप्लाई से आप चेक कर सकते हैं, इस डीसी पावर सप्लाई अगर है तो इससे चेक कर सकते हैं। ये बेस्ट मेथड है इसको चेक करने का। यहाँ पर वोल्टेज भी अपने हिसाब से सेट हो जाती है और एम्पियर भी जब लेने लगता है तब पता चल जाता है। ये बेस्ट मेथड रहेगा। आ, अगर शॉर्टिंग भी कहीं पर रहेगी तो डीसी पावर सप्लाई इसको कट कर देगी, यहाँ पे इसको अधिक शॉर्ट सर्किट होने से बचाएगी। तो यहाँ पर आ, सबसे पहले इस कंपोनेंट की शॉर्टिंग चेक करेंगे, अगर है तो उसको हटा के अलग कर लें, या फिर नया है तो वो डाल दें, नया नहीं भी है तो इससे भी काम चल जाएगा, हटा के भी काम चल जाएगा। और ये एक रेगुलेटर है, ये फाइव वोल्ट बना रहा है, तो इसकी फर्स्ट पिन पे ट्वेल्व वोल्ट आएगी और दूसरी पिन पे यानी कि सबसे लास्ट वाली पिन पे पाँच वोल्ट आपको मिलेगी। बीच की इसकी ग्राउंड के जैसे पाँच वोल्ट का जो आपका रेगुलेटर होता है ना उसी की तरह ये काम करता है। और ये ज़्यादा एम्पियर का होता है, बस उसमें डिफरेंस रहता है, वो कम एम्पियर का रहता है, ये ज़्यादा एम्पियर का रहता है, बाकी डिफरेंस कुछ भी नहीं है। तो एक दो क्रिस्टल तीन मेमोरी आईसी चार, मेमोरी आईसी के यानी कि फ्लैश आईसी के फेलियर होने के बाद भी आपकी मीटर की ना मीटर चालू नहीं हो पाता है। अगर मेमोरी से फेलर रहेगा तो मीटर चालू नहीं होगा, ये डेड पड़ जाएगा। और इस आईसी के ख़राब होने के चांस कम रहते हैं क्योंकि ये आईसी फुली प्रोटेक्टेड रहती है, यानी कि इसके पहले ही बहुत सारे ऐसे कंपोनेंट्स हैं जो ख़राब होकर इस आईसी को प्रोटेक्ट कर देते हैं, शॉर्ट होकर आईसी को प्रोटेक्ट कर देते हैं। किसी हालत में अगर आपको आईसी ओवर हीट होते हुए मिलती है, ओवर हीट, ये हीट अलग चीज़ है, ओवर हीट अलग होती है। अगर ओवर हीट मिलती है तो आप समझ लीजिए आपकी आईसी फेल हो गई है। और वो वैसे तो एक इसका एक मैं आपको सिम्टम बता देता हूँ, अगर आईसी ओवर हीट होगी ना तो उससे पहले आपको ये भी ओवर हीट मिलेगा। अगर आईसी फुल शॉर्ट रहेगी तो ये आपको ओवर हीट यहाँ पर मिलेगा, यहाँ पर ये कंपोनेंट, ये रेगुलेटर आपको ओवर हीट मिलेगा, ये ओवर हीट होने लगेगा इस आईसी के शॉर्ट होते ही। और कभी-कभी क्या होता है, आईसी हाफ शॉर्टिंग होती है तो हीट होने लगती है, बहुत ज़्यादा हीट हो रही है तो इस आईसी की प्रॉब्लम आप मान के चल सकते हैं। बाकी छोटे-छोटे कंपोनेंट्स हैं जहाँ पर जेड डी यानी कि जेनर डायोड यहाँ पर लिखा हुआ है, और कुछ कंपोनेंट्स यहाँ पर ऐसे भी हैं दो जो ट्रांजिस्टर्स की शेप में है, जेनर जिसमें जेड डी लिखा हुआ है ना, जेनर डायोड। तो यहाँ पर इसकी दो लेग आपस में नीचे की ना शॉर्ट रहती हैं, इनको आप कंफ्यूज मत होना यार, सोचेंगे यार ट्रांजिस्टर है शॉर्ट तो नहीं हो गया, तो कंफ्यूज मत होना, इस दो पिनें आपस में शॉर्ट रहती ही है। एक उदाहरण देता हूँ ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो, इन फ्यूचर कभी चेक करें तो। देखिए है तो ट्रांजिस्टर की शेप में, लेकिन इसकी नीचे की दो पिन आपस में इस तरीके से शॉर्ट रहती है। एक सेकेंड, इसको सही से अटैच, हाँ ये देखिए मैं यहाँ पे ऊपर की पिन के साथ अटैच नहीं रहेगी, ये देखिए नीचे की दो पिन आपको दिखा रहा था, सॉरी, ये देखिए, ये देखिए बहुत बारीक पिन है, तो दो पिनें नीचे की आपस में शॉर्ट रहती हैं, तो घबराइए मत। यहाँ पर ऊपर पढ़ लीजिए आखिर है क्या। ये देखिए जेड डी यानी कि जेनर डायोड है, ये क्यू, ये ट्रांजिस्टर है, जहाँ पे जेड डी लिखा होगा वो जेनर डायोड रहेगा। बहुत जगह जगह पे यहाँ पर जेड डी, हाँ ये देखिए, ये देखिए ये आपका जेनर डायोड है, ये जेनर डायोड है। तो जहाँ पे ट्रांजिस्टर होगा तो यहाँ पर क्यू लिखा हुआ रहेगा। सेम कंपोनेंट को आप एक ही मत समझिए, तो सभी कंपोनेंट्स अलग-अलग होते हैं, सभी की कोडिंग आपके सर्किट बोर्ड में मेंशन रहती है। तो ऐसे ही मैंने एक होंडा ग्राजिया का मीटर रिपेयर किया था, उसका भी मैंने डायग्राम रखा हुआ है, अगर उसको भी आप देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। मैं ऐसा नहीं, जो भी चीज़ें बताता हूँ भी क्लियर बताता हूँ। मेरा एक एम रहता है कि यार सब लोग सीखें, ऐसा नहीं कि यार कोई चीज़ छिपा रहे हैं आपसे, तो सब लोग सीखें, आपके साथ सब कुछ शेयर करता हूँ। और पल्सर के भी मीटर का ना वो शेयर किया हुआ है, वो आप उसको भी देख सकते हैं। तो आई होप कि ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा और कुछ सीखने के लिए ज़रूर मिला होगा। सीखिए और दूसरों के साथ ज्ञान बांटिए और इस वीडियो को ना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप नहीं सीखना चाहते हैं तो कुछ ऐसे बंदे हैं जो सीखना चाहते हैं, उनको ज़रूर इस वीडियो को शेयर कर लेना। सब्सक्राइब भाई हमारे चैनल को करें ना करें, लेकिन लाइक ज़रूर करते चाहिए वीडियो को। लाइक करके हमें मोटिवेशन मिलता है, आपके लाइक से पता चलता है कि हाँ वीडियो आप लोगों तक है ना आपके समझ में आई है। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, नई नॉलेज के साथ। तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद, जय भारत।